First part, relation R in the set A. इस सेट ए में हमारा एक रिलेशन डिफाइंड है, मतलब R is from A to A, इस तरीके से है। और जो R है वो क्या दे रखा है, x comma y ordered pair इसमें तब आता है जब 3x माइनस वाई जीरो हो जाए। या फिर इसको आप एक और तरीके से ऐसे लिख सकते हैं, x comma y such that, इस y को इधर ले आए तो y is equal to three x, यानी जो y है वो x का 3 टाइम्स होता है। इस तरीके से r डिफाइंड है। अब पहला एलिमेंट जो x है वो भी a से लेना है और y भी आपको a से लेना है। तो हम r यहां पर बनाते हैं, r क्या बनेगा जरा चेक करिए। पहला एलिमेंट 1 लेते हैं, जब x 1 है तो यहां पुट करेंगे तो y कितना बन जाएगा, 3 बन गया। X जब 2 है तो y कितना हो जाएगा, 6। X जब 3 है तो y हो जाएगा 9, 4 है तो y हो जाएगा 12 और 5 है तो y हो जाएगा 15। बट 5 कॉमा 15 यहां पर नहीं आएगा, बिकॉज जो दूसरे वाला एलिमेंट है वो भी हमें a से ही लेना है और 15 जो है वो a में आपका नहीं है, तो 4 कॉमा 12 पर ही ये आपका यहाँ पर होगा। हमें चेक करना है कि ये जो रिलेशंस हैं वो reflexive, symmetric या transitive हैं या नहीं है। जब कोई भी रिलेशन आपका होता है तो हम वहां पर क्या करते हैं, जनरल डेफिनेशन बताते हैं, और अगर नहीं होता है तो एक एग्जाम्पल हम बता देते हैं कि इसकी वजह से ये आपका reflexive, symmetric या फिर transitive नहीं है। तो आप समझें, फॉर reflexive हम कर रहे हैं, यहां पर हमने मान लिया let A belongs to A, या फिर आप सीधा बताएं कि 1 बिलोंग्स टू ए, कि यहां पर आपका 1 तो है बट आर के अंदर 1 कॉमा 1 नहीं है, और जब सभी के लिए 1 comma 1 A comma A type का एलिमेंट आर में नहीं है तो आर reflexive नहीं है। आप बोलोगे 1 belongs to A but 1 comma 1 does not belongs to R, so R is not reflexive. Now for symmetric, आप चेक करो कि वन कॉमा थ्री यहाँ पर है बट थ्री कॉमा वन यहाँ पर नहीं है। आर symmetric कब होगा? जब हर एक ए कॉमा बी के लिए बी कॉमा ए टाइप का एलिमेंट आर में मिल जाए। तो आप चेक करो, आप बोलोगे कि here one comma three belongs to R but three comma one does not belongs to R, so R is not symmetric. तो जो आर है हमारा वो symmetric नहीं है। Now for transitive करेंगे। Transitive के लिए आप चेक करिए कि one comma three, three comma nine, but one comma nine यहां पर कहीं भी नहीं है। यही तो होती है डेफिनेशन कि A comma B belongs to R, B comma C belongs to R, और अगर ए कॉमा सी भी आर में हो जाए तो हम आर को क्या कहते हैं? Transitive कहते हैं। बट यहां पर आप बोलोगे कि here one comma three belongs to R and three comma nine belongs to R, but जो वन कॉमा नाइन है, one comma nine does not belongs to R, so R is not transitive. यानी जो आर है हमारा वो transitive नहीं है, वो ना reflexive है, ना symmetric है और ना ही यहाँ पर transitive हो रहा है। तो बारी-बारी हमें चेक करना है। हम बोलेंगे R is reflexive, is neither reflexive nor symmetric nor transitive, क्योंकि उन तीनों में से वो कोई किसी भी टाइप का जो relation है वो यहाँ पर नहीं है। जब वो नहीं होता है तो एक एग्जाम्पल हमें बताना है, और जब वो है तो बेसिक डेफिनेशन हमें वहां पर लिखनी होती है।